आडवोकिट भुदिप महननद्य का अभिबाद अंस्प्रिकार के जियें शाथियों आप देख रहे भईश्चाप पीपल भईश्चाप बहुजन शाथियों अब सब लोग शुने होंगे और जानते भी है बाबा साहिब अमबेटकर कितना स्ट्रगल करके डिगरियां हासिल किया है बाबा साहिब अमबेटकर का जीबन को और एजुकेशन को आगे बढ़ाने के लिए उनका पिता जी सुवेदार राम जी मालो जी सकपाल का भूमी का ज़्यादा था जब तो को जिन्दा थे उनका एजुकेशन के लिए उन्हें वो मादद कर रहे थे सन 1913 फेबरुआरी टू बाबा साहिब अमबेटकर के लिए सबसे बड़ा पेइनफुल दे था यानि दो फेबरुआरी 1913 में सुवेदार राम जी मालो जी सकपाल जी का देहान्त हो जाता है बाबा साहिब अमबेटकर को ये सबसे बड़ा सक्त दग्का था फिर भी बाबा साहिब अमबेटकर हार नहीं माने उनको सिख्छा का भूक आगे पढ़ने की भूक जादा था कंडीशन के अनुशा सिख्य समापति के बाद बरुडा महराज का राजदरवार में नोक्री करना था बबा साहिब बुरुडा महाराज का दरवार में नोकरी कर नहीं पाते सबसे बड़ा कारण ये है कि वहाँ उनको ठहरने के लिए जगा नहीं मिलता अपना नाम छुपा कर भी एक पास्थी होटिल में ठहरे थे वहाँ भी उन्हें भगाया जाता इसलिए डक्टर बबा साहिब अमबेटकर वहाँ नोकरी कर नहीं पाते नोकरी का कंडिशन उनका पढ़ाई का कंडिशन क्या था पढ़ाई खतम होने के वाद डक्टर बबा साहिब अमबेटकर बुरुडा स्टेट को सार्विस देंगे इस एग्रिमेंट के तहट बबासाहिप का हायर स्टेडी हुआ था लेकिन कास्तिजम के द्वारा जही नीच मालसिक्त जातिवात के द्वारा डक्टर बबासाहिप को मिट कर बुरुडा स्टेट में नोक्री कर नहीं पाते हुआ और वो उनका नाकुरी डिसकंटीनू कर देते हैं और मुंबे चले आते हैं साथी वो बुरुडा महाराज जून 1913 में एक डिकलियर करते हैं और तीन स्टूडेंट को उनका स्टेट से कॉलंबिया इनवर्सिटी पढ़ने के लिए वेजेंगे उनाट्र स्टेट अब अमेरिका जब ये बात डक्टर बाबासाहिब अमबेट कर जानते हैं वो महाराज सायोजी राओ गाइकवाड को मुलाकत करते हैं राजा उन्हें बलीभाती जानते थे तो उस बक्त राजा गाइकवाड महाराज मुंबे आये थे बाबसाहिब अमबेट कर महाराज को सक्थ्यात करते हैं अड़्दा मालबर हिल पैलेस मालबर हिल पैलेस में महाराज सायोजी राओ गाइकवाड ठहरे थे तो डक्टर बाबसाहिब अमबेट कर जाके मुलाकत करते हैं हायर स्टडी का प्लान के लिए महाराज और डक्टर बबासाहिब अमबेटकर का मुलाकात होता है मालवर हिल पैलेस में लगभग आधा घंटा बात दोनों को बीच में होता है उसमें बबासाहिब अमबेटकर और महाराज गाईखवाड का बीच में बात क्या हुआ था महाराज पूछते हैं बबासाहिब अमबेटकर को कौन-कौन सा सब्जेक में आप पढ़ना चाते है अमेरिका, युनार्टे स्टेट अब अमेरिका जाके जो की कलुम्बिया इन्वर्सिटी जाके तो डक्टर बबासाहिब अमबेटकर रिप्लाई देते है मैं एसा सब्जेक में पढ़ना चाता हूँ, जो सब्जेक की मेरे शमाज का, मेरे शुसाइटी का लोगों का काम के लिए आ सके तो उनका सब्जेक वो चूज किये थे बाबासाहिब अमबेटकर, सोचियोलोजी, इकोनमिक, एंड पैसाली पॉब्लिक फाइनन्स राजा पूछते हैं, आप ये सब्जेक क्यों लेते हैं, क्या जुरूरत है आपको इकोनमिक पढ़ने के लिए, सोचियोलोजी पढ़ने के लिए, और पॉब्लिक फाइनन्स पढ़ने के लिए बाबा साहिब अमबेटकर कहते हैं, मैं इनको पढ़ू और सही से समझू, और इनको सोचियल रिफार्म के लिए, मेरे समाच का उत्थान के लिए, इस्तिमाल कर पाओ राजा हसते हैं, आपको पता है, पढ़ाई के भाद तो आप हमारा राजदर्बार में स्नोकरी करने के लिए जा रहे हैं, फिर आप केशे कर पाएंगे, बाबा साहिब अमबेटकर कहते हैं, आप अनुमती देतों, ये संभव है, इसे दोनों का बीच में माक्चित होता है, बाबा साहिब अमबेटकर राजा का बीच में एक पैक्ट होता है, ये पैक्ट ये है कि दस साल के लिए बाबा साहिब अमबेटकर बरोडा महाराज का पास काम करेंगे, कितना? दस साल. तो 4 जून 1913 में, बाबा साहिब अमबेटकर और बरोडा महाराज का बीच में एक एग्रिमेंट होता है, उस एग्रिमेंट के तहित, डक्टर बाबा साहिब अमबेटकर को कुलूम्बिया इनवर्सिटी में पढ़ने के लिए चार्स मिलता है, एग्रिमेंट का सबसे इंपूटेंड बिशे क्या था, कि 10 साल तक वो पढ़ाई के बाद, 10 साल तक बरोडा स्टेक को उस से बादेंगे, तो एग्रिमेंट साइन होता है, और बाबा साहिब अमबेटकर को पढ़ाई का खर्चा दिया जाता है, या आने जाने का खर्चा, वहां रहने के खर्चा, किताब खरिदने की खर्चा, पढ़ाई का खर्चा, वह सब लिखा जाता है एग्रिमेंट में, एग्रिमेंट में और वेरी इंपूर्टेंट था, जब वो जाएगा भारत छोड़ कर मुंबे से, युनाटे स्टेट अब दा आमिरीका, कोलॉंबिय इंबर्सिडे जाएगा तो सेकेंड क्लास, स्लीपर क्लास उन्हें मिलेगा, जो वो फ्रांस कमपानी या इंगलंड का कमपानी का कोई भी जाहाज में वो जाएगा, तो उन्हें सेकेंड क्लास, स्लीपर क्लास मिलेगा, इसा एग्रिमेंट को अग्रिमेंट में हस्ता खर्कोर करते हैं, एग्रिमें सब्रंट मिनेस्ट रप एजूकेशन बोड़ा स्टेट तो उनका और डॉक्टर बावा सहने कर बीच में ją कि अक्र झलेंकर होता है उसके ऽज को सब्सक्राइब अमबट कर लेते लेकिन रिपाते हैं व combi फिन्हाभ रहा था और वहां पेशा बापस देना पड़ेगा एशा चिठ्थी आता है उस वक्त का फाइनांस एकाउंटिंग सेक्षन का अफीशर एक पंडीत एक ब्राह्मन पुरुहीत शहापक बवासाहिब अमबेट कर नाइन ट्वाल 1924 में चिठ्थी लिखते हैं जब वो पंडीत उन्हें पेशा के पेशा रिटन करने के लिए चिठ्थ लिखते हैं तो रिप्लाई चिठ्थी ववासाहिब अमबेट कर नाइन डिसेंबर 1924 में देते हैं तो उसमें ववासाहिब अमबेट कर कितना एक्सपंडीचर किये थे डिटेल खर्चा का हिसाब बर्नन क्या गया है जो भलून 17 में आ लिखा गया है जब बवासाहिब अमबेट कर आमेरिका में थे पढ़ने के लिए उस बक्त टोटाल पेशा और बवासाहिब अमबेट कर जब इंग्लेंड में थे उस बक्त का टोटाल पेशा कुल मिलाकर 20,434 रुपी 6 पाइस होता है कुल मिलाकर 20,434 रुपी 6 पाइस खर्चा है बवासाहिब अमबेट कर जो खर्चा वो करते तो उनका भी हिसाब किताब रखते थे जब चिठ्थी मिलता है बवासाहिब अमबेट कर को उनका वरोडा महारात का फाइनस दिपार्टमेंट का मंत्री और एकाउंटिंग सेक्शन का वो पंडित जी को बवासाहिब अमबेट कर चिठ्थी लिखते हैं आप जानते हैं इस वक्त में आपका पेशा रिटन करने की खमता नहीं है आपका चिठ्थी में आप ये भी लिख रहे हैं कि मैं सटल हो चुका हूँ बुंबे में मैं बारिष्टर खतम करके अभी अभी मेरा वकालत प्राक्टिस कर रहा हूँ वकालत का वान्येर हो चुका है जाती मानसिक्त का बिश के कारण जो बिश मुझे डस रहा है इसलिए मारा प्रोफेशन सही से नहीं चल रहा है मैं लड़ रहा हूँ मैं इससा कंडिशन में नह तो मैं आपका पेशा रिटन कर दोंगा ऐसे बाबा साहिब अमबेटकर लिखते एक्चुली यह चिठी बरोडा महराज का अज्ञात में हुआ था बाबा साहिब अमबेटकर को सचाने के लिए सटाने के लिए उस बक्त का मनुवादी का लोग के से प्लान कर रहते इस का पाई-पाई का हसाब चुका दूँगा लेकिन मुझे थोड़ा बक्त चाहिए मुझे थोड़ा बक्त चाहिए और बाबा साहिब अमबेटकर उनका रिप्लाई चिठी का रिप्लाई एशे ही देते एक्चुली डेक्टर बाबा साहिब अमबेटकर बुरडा स्टेट में नोकरी करने के लिए गहे थे क्योंकि agreement के तहट बबाब सहीब अमबेकर agreement के खिलाफ नहीं थे लेकिन society मनुवात-सोच रखने वाले लोग जाब बुर्शकर बबाब सहीब अमबेकर को बरोडा स्टेट में नोकरी करने नहीं दिया गया उनको ठेहरने के लिए जगा नहीं मिला इतना बड़ा ओदे पर रहते हुए भी बबासाइब अमबेटकर को कोई भी सुविदार नहीं मिला ये बात महराज भी वले बाती जानते थे फिर भी मनुबात सोच रखने वाले पंडित जी बबासाइब अमबेटकर को चिठी लिख के सताते हैं पेशा बापस के लिए और ड़क्टर बबासाइब अमबेटकर उनका रिप्लाइ नाइन डिसेंबर 1924 में क्लियर लिख देते हैं और वहाँ एक बात कहते हैं I am a man of character मैं एक इनसान हूं I am a man of character ये सब्दों हो यूज करते हैं उनका मतलब क्या है सच मुझ पर ड़क्टर बबासाइब अमबेटकर अच्छा character का इनसान था आज तक ड़क्टर बबासाइब अमबेटकर जैसे character वान ब्यक्ति भारत बरस में कोई पैदा ही नहीं हुए बबासाइब अमबेटकर इसलिए आज भारत का मशीह बताया जाता है बबासाइब अमबेटकर को इसलिए आज नौलेज अप दो वाल्ड बताया जाता है बबासाहिब अमबेटकर को इसले आज symbol of the knowledge इसले डॉक्टर बबासाहिब अमबेटकर को कोलॉंबिया इन्वर्सिटी जैसे इन्वर्सिटी में नंबर वन स्कूलार बताया जाता है He is the knowledge of the world बक्त आया बबासाहिब अमबेटकर बरोड़ा स्टेट का पैसा भी बापस दिये थे बबासाहिब बबासाहिब यह उनका संगास उनका बलिदान हम फूल नहीं पाएंगे लेकिन इसके लिए बबासाहिब अमबेटकर का और एक डाइनाहाप्यों के मदद किया जाया गया था उनका स्टड़ी में वो थी माता रमावाई 1913 में जब सुवेदर रामुजी सक्पाल का देहांत होता है माता रमावाई बबासाहिब अमबेटकर का च्छाई की तरह उन्हें मदद करती है उनका हायर स्टड़ी के लिए तो चाहिद करती है इसलिए इतिहास हर वक्त माता रमावाई को बबासाहिब अमबेटकर का नाम का साथ जुड़ा जाता है बबासाहिब अमबेटकर आज अमबेटकर बन गे तो सिर्फ फिन सिर्फ माता रमावाई का योगदान का द्वारव बबासाहिब अंबेटकर का उनकाउंटेबल लेवर, समय का सद्योप योग, पेशा का सद्योप योग, उनको दुनिया में सबसे highly qualified इंसान बना दिया। लिमिटेड सोर्स में डक्टर बबासाहिब अंबेटकर दुनिया का तमाम डिगरी को हासल कर लेते हैं, चुकि वो बक्त को सही से इस्तमाल करते थे, वो जामते थे, उन्हें highly education required है, तब जाके वो समाज को परिवर्तन कर पाएगा, जब महराज का साथ उनका डायलग हुआ थ यानि आपका, जून 1913 में बबासाहिब अंबेटकर ये बात कहते थे, उनका subject choice के बारे में पुछा गया था, तब ये बात बबासाहिब महराज को कहे थे, क्या ये बात था, उनका subject था, sociology, economic and public finance, जब sociology, economic and public finance, चूप पढ़ने के लिए इच्छा है, ऐसे प्रस्ण जब कस् महराज तब बबासाहिब अंबेटकर कहते है, ये पढ़ाई मेरे समाज का उत्थान के लिए करूँगा, सच मुछ में बबासाहिब अंबेटकर इतना, इतना डिगरी का धनी क्यों हुए, उन्हें पता था, ये सब जरूरी है, उस वक्त का समाज को परिबर्तन करने के ये सब जरूरी था डक्टर बबासाहिब अंबेटकर को भारत में, भारत का बहुजन को अजादी दिलाने के लिए, इसलिए बबासाहिब अंबेटकर को आज मैन अब ते क्यराक्टर, नौलेज अब दो वाल्ड, सिंबल अब दो नौलेज अब दो वाल्ड, और कलोंबिया इन्वर्सिटी में सबसे गुनार शात्र जेशिल उपाधी में नवाजा जाता है लेकिन बड़े दुख्रत की बात है जब तक बबाँ सहीब अमबेटकर जिन्दा थे तब तक उस वक्त का मनुवादि सरकार उन्हें रता रहा था मुर्ण परांथ बबाँ सहीब अमबेटकर को तरदस अभकान सिरा मुअ परत है मैवत जी का संगर्ष का फल्सवरप उन्हें भारत रत्न उपाधी दिया जाता है आज का तारीक में छक्का मरने वाले को वारत रत्न मिलता है आज का तारीक में नाचने वाले को भारत रत्र मिलता है आज का तारीक में गाना गाने वाले को भारत रत्र मिलता है लेकिन भारत का आर्किटेक्टर भारत का भग्यविधाता भारत का समविधात बनाने वाले मशीह डक्टर बावा सहीब अम्मेटकर को मरणो परांत भारत र सायवति जी का अक्लान परिश्रम का द्वारा जब तक हम लोग लडाई नहीं करेंगे हमारा आजादी शुरस्चित नहीं है आज भी हम लोग सेकंड प्लास सिटिजन है भारत वर्स में इस से मिजाज पाने के लिए बाबा साहिप का द्वारा बताया गया मार्ग में चलना है और आने वाला कल हमारा जेनरेशन को बाबा साहिप पे बारे में बताना है साथी हूँ आप देख रहे हैं भईसाब पीपुल भईसाब भौजद इस चनल को जदा से जदा लाइक कीजिए सेर कीजिए कमेंट कीजिए सब्सक्राइब करना मत भूलिए सब्सक्राइब जरू योग से भईसाब पीपुल भईसाब बहुजद कभी एक कदम भी आगे बढ़ने शकता इसलिए आप इनको जदा से जदा सब्सक्राइब कीजिए